नमो नारायण। जय गौ माता, वंदे मातरम। भारती को प्रणाम और हृदय से ओम शम शनिश्चराय नमः। मित्रों और साथियों, हर रोज मैं ज्ञान की चर्चा करता हूं, जबकि वो विषय चर्चाओं का नहीं, अनुभव का है। जिस मार्ग की मैं चर्चा करता हूं, इस मार्ग से मैं आपका मार्ग नहीं भटका रहा हूं, नहीं मैं आपकी सोच को बदलने की कोशिश कर रहा हूं। मैं तो सिर्फ जो मैं जानता हूं वो अनुभव शेयर कर रहा हूं कि आनंद का खजाना भीतर है, खोजना भीतर ही होगा। जिस वस्तु को प्राप्ति आपको करनी या जिस वस्तु को आप ढूंढ रहे हैं वो वस्तु बाहर नहीं भीतर है, और आपके अपनाए मार्ग से वस्तु नहीं मिल रही है तो मेरा एक मार्ग है, इस मार्ग को अपना के देखो, आजमा कर देखो, हो सकता है वस्तु मिल जाए। इसमें क्या हर्ज है, इस पे जरा गौर करिएगा। नमो नारायण। प्रिय दर्शकों, मित्रों, साथियों, हाजिर हूं आपके सामने 26 दिसंबर 2021 का राशिफल और पंचांग लेकर। राशिफल पर आऊं उससे पहले आज का पंचांग। पौष मास कृष्ण पक्ष की सप्तमी, विक्रम संवत 2078, पौष मास की 12 प्रविष्टि, सत्संग 1943, पौष 5 तदनुसार रविवार 26 दिसंबर 2021। सूर्यकालीन तिथि सप्तमी, तिथि का समाप्ति काल सुबह आठ बजकर आठ मिनट पर, अगली तिथि अष्टमी। सूर्यकालीन योग आयुष्मान योग है और योग का समाप्ति काल सुबह दस बजकर चौबीस मिनट, अगला योग जो होगा वो सौभाग्य होगा। और सूर्यकालीन जो कर्ण है वो विष्टिकरण है और कर्ण का जो समाप्ति काल है सुबह आठ बजकर तेरह मिनट, अगला कर्ण बालव होगा। सूर्यकालीन नक्षत्र उत्तर फाल्गुनी नक्षत्र और उत्तर फाल्गुनी नक्षत्र में स्वामी वो सूर्य है। समाप्ति काल 27 दिसंबर सुबह पांच बजकर छब्बीस मिनट। फाल उत्तर फाल्गुनी नक्षत्र में चंद्रमा संचरण करेगा। चंद्रमा आज सिंह राशि में है। आज की जो ग्रह योगा योग है, प्रातःकालीन लगन धनु लगन, लगन में सूर्य और बुध, चंद्रमा सिंह राशि, मंगल और केतु वृश्चिक राशि, बृहस्पति कुंभ राशि, शुक्र शनि मकर राशि और राहु वृषभ राशि। यह है ग्रहों का संचरण भ्रमण। और इसी आधार पर 26 दिसंबर 2021 का मैंने आपका राशिफल तैयार किया है। मित्रों साथियों, आज का जो अभिजीत मुहूर्त है दोपहर बारह बजकर एक मिनट से लेकर दोपहर बारह बजकर बयालीस मिनट यानी इकतालीस मिनट की अवधि। और ये अवधि जो इकतालीस मिनट की है, ये आज के दिन कोई भी शुभ कार्य करने का सबसे उत्तम मुहूर्त है। कोई भी नया और शुभ कार्य जिस कार्य को चिरकाल तक लाभ लेना हो उसे अभिजीत मुहूर्त में करें। और यह अभिजीत मुहूर्त देवताओं और भगवान श्री हरि विष्णु को बहुत प्रिय है।
आज का लाभ का चौघड़िया सुबह नौ बजकर सैंतालीस मिनट लेकर ग्यारह बजकर चार मिनट। अमृत का चौघड़िया ग्यारह बजकर चार मिनट से लेकर दोपहर बारह बजकर बाईस मिनट। शुभ का चौघड़िया दोपहर एक बजकर उनचालीस मिनट से लेकर दो बजकर सत्तावन मिनट तक रहेगा। आज का राहुकाल शाम साढ़े चार बजे लेकर छह बजे तक। और राहुकाल के दौरान शुभ कार्य करना, सौदा करना, पूंजी निवेश करना अनुकूल और उचित माना नहीं गया। सलाह मेरी मर्जी आपकी। बात करते हैं यात्रा की। पूर्व दिशा की यात्रा कारोबार की दृष्टिकोण से शुभ और मंगलमय रहेगी। और आज के दिन यात्रा पे जाने से पूर्व मीठा पान चबाते हुए यात्रा पे जाएं तो आपके लिए कल्याणकारी और लाभकारी रहेगा। नमो नारायण। अब बात उनकी करते हैं जिनका जन्मदिन है या फिर शादी की सालगिरह है। छब्बीस दिसंबर आपका जन्मदिन या फिर शादी की सालगिरह है तो daati maharaj की ओर से आपको हार्दिक शुभकामनाएं। आपका जीवन खुशियों से भरा रहे, शनि भगवान के श्री चरणों में मेरी प्रार्थना। छब्बीस दिसंबर यानी दो और छह को आप जोड़ेंगे तो आठ का अंक आएगा। तो जिनका जन्म छब्बीस दिसंबर को हुआ है उनका मूलांक आठ होगा और उन लोगों के जीवन में आठ के अंक का कहीं न कहीं कहीं न कहीं विशेष प्रभाव देखने को मिलेगा। आठ के अंक का जो स्वामी ग्रह वो शनि ग्रह है, यानी पुरुषार्थ, परिश्रम, मेहनत, सेवा भाव, साधना, कर्म के प्रति विश्वास, यह है शनिदेव का प्रभाव। और इसके प्रभाव की वजह से आप एक बहुत ही परिपक्व और गंभीर प्रवृत्ति के व्यक्ति हैं। हर किसी दूसरे को आपको समझना इतना सहज नहीं होगा। आप अपने अथक परिश्रम और लगन से अपने कार्य में सफलता हासिल करते हैं और दूसरों के स्वभाव को आप बहुत आसानी से परख लेते हैं। कम बोलते हैं, अंतर्मुखी व्यक्ति है। आपके मन की बात जानना बहुत मुश्किल होता है और जो भी कार्य आप करते हैं पूरी निष्ठा से करते हैं। भीड़ में आप अलग पहचाने जा सकते हैं। आपके पास धन की कमी नहीं होती, नहीं आपके कार्यों में रुकावट आती। सभी कार्य आप आसानी से पूरे कर लेते हैं अपने परिश्रम के द्वारा। कुछ, कुछ बातें हैं दो हज़ार बाईस की। शिक्षा की दृष्टिकोण से मूलांक आठ वालों के लिए दो हज़ार बाईस उम्मीदों से भरा वर्ष रहेगा। शिक्षा में के मामले में कई अच्छे परिणामों की प्राप्ति होगी। ग्रह स्थिति ये बता रही कि वर्ष के पूर्वार्ध का समय शिक्षा में सफलता के लिए काफी योगकारक रहे। यदि आप प्रतियोगी परीक्षा की तैयारी कर रहे हैं तो ये वर्ष आपके लिए बहुत अच्छा रहने वाला है। कारोबार और नौकरी के लिहाज से वर्ष दो हज़ार बाईस व्यापारियों के लिए अनुकूल और लाभदायक रहेगा। व्यापारी वर्ग के लिए आने वाला वर्ष बहुत ही शानदार तरीके से बीतेगा यदि आपका मूलांक आठ है। वर्ष दो हज़ार बाईस की शुरुआत अच्छी होगी, व्यापार बढ़ाने में मदद मिल, मिलेगी और कार्य व्यवसाय में गति पकड़ेगा। इस साल खुश रहने का मौका मिलेगा। अचानक धन लाभ के योग बनेंगे और आपके रुके हुए सभी कार्य बनते जाएंगे। सामाजिक और पारिवारिक लिहाज से मूलांक आठ वालों के लिए वर्ष दो हज़ार बाईस ठीक रहेगा। इस वर्ष आपको मनचाहे परिणामों की प्राप्ति होगी। घर परिवार में मधुर और सुखद माहौल रहेगा और जीवन साथी और पारिवारिक सदस्यों के साथ वक्त बिताने का मौका मिलेगा। व्यवसायिक जिम्मेदारी के बीच आप अपने परिवार के लिए बहुत सारा समय निकालकर साथ देने में कामयाब होंगे। आपके और जीवन साथी के बीच में तालमेल अच्छे रहने की वजह से रिश्तों में सामंजस्य रहेगा।
मूलांक आठ वालों के लिए 2022 स्वास्थ्य के दृष्टिकोण से भी ठीक रहेगा, लेकिन आप अपने ऊपर किसी तरह का मानसिक दबाव नहीं बढ़ने दें। मानसिक तनाव के कारण आपकी शारीरिक परेशानी बढ़ सकती। मित्रों, मूलांक आठ के बारे में मैंने मोटा मोटा आपको आज जानकारी दी। विस्तार से जानना है मूलांक आठ 2022 तो फिर gurumantra with daati maharaj पे जाइएगा। मूलांक आठ पर daati maharaj ने बहुत कुछ कहा है भाई, वो वीडियो आप जरूर देखें। और मित्रों, आज 26 दिसंबर है और आज ठीक आज से पांच दिन बाद अंग्रेजी वर्ष 2022 प्रारंभ हो रहा है और अंग्रेजी वर्ष 2022 आपके लिए क्या संकेत दे रहा है, अद्भुत। मेरे जीवन का संपूर्ण अनुभव लगन के आधार पर, चंद्र राशि के आधार पर, नाम राशि के आधार पर, सभी सिद्धांतों का समावेश कर कर वर्ष 2022 बारह के बारह राशियों के लिए कैसा रहेगा, वीडियो gurumantra with daati maharaj पर है, देखना नहीं भूलिएगा। मित्रों साथियों, बहुत से मित्रों का यह भी मेरे लिए सवाल आया कि daati maharaj हमें अपनी जन्म तारीख याद नहीं है, हमें अपनी जन्म कुंडली याद नहीं, न लगन याद न राशि याद है, क्या करें? तो क्या कहता आपका नाम का पहला अल्फाबेट, आपके नाम का पहला अक्षर क्या संकेत दे रहा है, इस पर पूरा के पूरा विवरण लेकर बहुत जल्दी आपके सामने आ रहा हूं। लेकिन धीरे धीरे पहले आप राशिफल देख लीजिए, मूलांक देख लीजिए, फिर अल्फाबेट पे आऊंगा। नमो नारायण। नमो नारायण बात करते हैं ज्योतिषी सूत्रों की। एजुकेशन के बारे में कुछ ज्योतिषी सूत्र है जो मैं आपसे चर्चा कर रहा था। लगन कुंडली में पंचम भाव का स्वामी नवम भाव में और नवम भाव का स्वामी पंचम भाव में बैठ जाए। जो लगन कुंडली है, ये जो बारह खाने हैं, इसमें जो पांचवा घर है, पांचवें घर का जो मालिक है वो नौवें घर में बैठ जाता है और नौवें घर का जो मालिक है वो पांचवें घर में बैठ जाए, यानी दोनों में आपस में राशि परिवर्तन हो जाए। ऐसा जिस भी व्यक्ति की जन्म कुंडली होगा, निश्चित रूप से वो व्यक्ति शिक्षा प्राप्त करने में सफल होगा, उच्च शिक्षा। नोट कर लीजिए। किसी भी व्यक्ति की लग्न कुंडली में दूसरा और पांचवें भाव के स्वामी दोनों ही पर्याप्त बल के साथ बैठे हैं और लगन में भी शुभ ग्रह विराजमान हो, तब भी जातक उच्च शिक्षा का प्रबल योग बनता है, शिक्षा अर्जित करने में सफल हो जाता है। नमो नारायण। कल और कुछ एजुकेशन के बारे में जानकारी दूंगा, क्योंकि यहां थोड़ा ही बता सकता हूं, इस पर विस्तृत वीडियो लाने वाला हूं, थोड़ा सा समय दीजिए। अब मैं बात करूंगा आपके राशिफल की, और ये राशिफल आपके नाम राशि, आपकी चंद्र राशि पर आधारित है। और ये जो राशिफल है वो पुरुषों के लिए भी है, महिलाओं के लिए भी है, बुजुर्गों और बच्चों के लिए भी है। सबसे पहले मेष राशि, चंद्रमा पांचवें भाव में और सूर्य के नक्षत्र में चंद्रमा संचरण कर रहा है। सूर्य के नक्षत्र में चंद्रमा का संचरण मित्रता के नक्षत्र है भाई सूर्य का। तो मेष राशि वालों के लिए नक्षत्र गणना इस बात का संकेत है कि आज आर्थिक पक्ष सुदृढ़ होगा, कैरियर, कारोबार, नौकरी संबंधी परेशानियों में कमी आएगी, लेन देन के मसले ठीक रहेंगे, पारिवारिक वातावरण समन्वयपूर्ण रहेगा और संतान पक्ष को लेकर जो उठापटक थी उसमें कुछ राहत मिलेगी। घरेलू और सामाजिक जिम्मेदारियां बढ़ेगी, लेकिन आप उसे पूरा करने में सक्षम रहेंगे। आर्थिक स्थिति में सुधार होगा। स्वजन और मित्रों से मधुर व्यवहार यदि थोड़ा सा बना के रख दिया तो फिर हर जगह आपको लाभ ही लाभ मिलेगा। लेकिन यात्रा में सावधानी अपेक्षित है और बुजुर्गों के मान सम्मान का ध्यान रखना बहुत जरूरी है। आप विद्यार्थी हैं तो आज का दिन यदि कोई परीक्षा है, कोई प्रतियोगिता है, तो आप उसमें अच्छा परिणाम दे सकते हैं नक्षत्र गणनाओं के आधार पर। शिक्षा के क्षेत्र में आज का दिन आपके लिए बड़ा शुभ रहेगा। क्या करें? सामाजिक और पारिवारिक मर्यादाओं पर थोड़ा सा मनन करना बहुत जरूरी है आपके लिए। क्या ना करें, व्यर्थ का विवाद नहीं बढ़ाइए। शुभ अंक नौ है, शुभ रंग लाल है। भाग्य आपके पक्ष में सत्तर परसेंट लाभ का संकेत दे रहा है। और आज मेष राशि वालों श्रद्धानुसार गुड़ गौशाला में दान देना बड़ा शुभ रहेगा। नमूना बात करते हैं। वृषभ राशि की चंद्रमा चौथे भाव में और चौथे भाव का चंद्रमा वृषभ राशि वालों के लिए परेशानी का संकेत दे रहा है। सितारों की चाल प्रतिकूल है, कार्य में बाधा उत्पन्न होगी, पारिवारिक संबंधों में मनमुटाव की संभावना, धन का अपव्यय है, मानसिक तनाव है, स्वास्थ्य प्रभावित हो सकता है और यात्रा में सावधानी नहीं बरती तो मोटा नुकसान भी हो सकता है। विद्यार्थियों के लिए आज शिक्षा के क्षेत्र में उठापटक का संकेत नजर आए, स्वास्थ्य प्रभावित हो सकता है, पारिवारिक सहयोग नहीं मिलेगा और धन को लेकर भी आज विद्यार्थियों को और युवाओं के लिए परेशानी का संकेत नजर आ रहा है। क्या करें? अपनी जिम्मेदारी के प्रति सचेत रहे। क्या ना करें? कार्यों के प्रति लापरवाही नहीं करें। शुभ अंक छह है, शुभ रंग नीला है। भाग्य आपके पक्ष में मात्र चालीस परसेंट लाभ का संकेत दे रहा है। लापरवाही नहीं करना भैया, आज नुकसान है। क्या उपाय करें? वृषभ राशि वालों श्रद्धा अनुसार साबुत मिश्री कंजकों में बांटिएगा, बड़ा शुभ रहेगा। नमूना बात करते हैं मिथुन राशि। मिथुन राशि वालों तीसरे भाव में चंद्रमा का संचरण है और तीसरे भाव में चंद्रमा का संचरण सूर्य के नक्षत्र में है। साहस और पराक्रम में वृद्धि होगी, आयात और निर्यात के कार्य में सफलता मिलेगी, देश विदेश से मनोनुकूल कारोबारी संबंध बनेंगे बनेंगे मनोनुकूल कार्य संपन्न होंगे, कारोबार में उन्नति के अवसर प्राप्त होंगे, नए अनुबंध सफलता देंगे आपको, धन लाभ होने से भौतिक सुख साधनों की प्राप्ति होगी, इच्छित कार्य बनेंगे, शुभ समाचारों की प्राप्ति के साथ छोटे भाई बहनों का साथ अच्छा रहेगा। विद्यार्थियों के लिए एजुकेशन के क्षेत्र में अच्छा संकेत नजर आ रहा है, पढ़ाई में अच्छा रहेगा, पढ़ाई में मन लगेगा, आपकी रुचि अच्छी रहेगी, मेहनत और परिश्रम का पूर्ण फल प्राप्त होगा। क्या करें?
महत्वपूर्ण व्यावसायिक वार्ता संपन्न करते समय पारिवारिक सदस्यों को साथ रखना बहुत जरूरी है। क्या ना करें, किसी को कर्ज आदि न दे, आज उधार ना दे। शुभ अंक पांच है, शुभ रंग हरा है, भाग्य आपके पक्ष में पचासी परसेंट लाभ का संकेत दे रहा है। और आज मिथुन राशि वालों श्रद्धानुसार हरा चारा गाय को देना बड़ा शुभ रहेगा। नमन बात करते हैं कर्क राशि। कर्क राशि वालों दूसरे भाव में चंद्रमा का संचरण और दूसरे भाव में चंद्रमा का संचरण सूर्य के नक्षत्र में है। गणना इस बात का संकेत दे रही कि आज थोड़ा सा संयम और धैर्य का प्रचार परिचय देना पड़ेगा। किसी भी कार्य में जल्दबाजी नहीं, चाहे वो नौकरी हो, चाहे व्यवसाय हो, चाहे रिश्ते हो, चाहे कानूनी मसले हो, चाहे खान पान हो, जल्दबाजी आज आपको नुकसान दे जाएगी। संयम और धैर्य से निर्णय लें और अपनों को साथ लेकर आगे नहीं बढ़े। आज थोड़ी सी परेशानी है, खर्चों की अधिकता है, संतान संबंधी कुछ चिंता है और कुटुंब को लेकर, परिवार को लेकर उठापटक है। अनचाने अनचाहे मेहमानों से परेशान होंगे। आज बहुत जरूरी जो घर में वृद्ध व्यक्ति है उसकी बात को सुनना, उसका सम्मान करना और उस सलाह को मानकर आगे बढ़ना ही आपके लिए ठीक रहेगा, नहीं तो आपकी पारिवारिक स्थिति बिगड़ सकती है और आर्थिक पक्ष कमजोर हो सकता है। सुबह से लेकर शाम तक गोचर सावधानी का है भाई, लापरवाही नहीं करना। विद्यार्थियों के लिए शिक्षा के क्षेत्र में सफलता के लिए कड़ी मेहनत, परिश्रम और संघर्ष करना पड़ेगा, तभी सफलता मिलेगी। नमन क्या करें, आय और व्यय में संतुलन बना के चले। क्या ना करें, पारिवारिक विवाद को न बढ़ने दे, बढ़ने दे। शुभ अंक दो है, शुभ रंग सफेद है, भाग्य आपके पक्ष में पैंसठ परसेंट लाभ का संकेत दे रहा है। और आज कर्क राशि वालों श्रद्धानुसार चावल, श्रद्धानुसार चावल गरीब निर्धन विधवा स्त्री को दान में देना बड़ा शुभ रहेगा। नमन। और बात करते हैं सिंह राशि की। लगन भाव में चंद्रमा का संचरण है और लगन भाव में चंद्रमा का संचरण सूर्य के नक्षत्र में मान सम्मान यश कीर्ति में वृद्धि के प्रबल योग, मन आवश्यकताओं की पूर्ति, मनोनुकूल कार्य संपन्न होंगे, धन की प्राप्ति होगी। और गोचर इस बात का संकेत दे रहा है कि नए कार्य शुरू करने का आपको अवसर मिलेगा। स्वजनों का सहयोग प्रसन्नता प्रदान करेगा। किसी मांगलिक कार्य में शामिल होने का अवसर मिलेगा। आर्थिक उन्नति से मान सम्मान भी बढ़ेगा। पारिवारिक जीवन खुशियों से रहेगा। और शिक्षा के क्षेत्र में विद्यार्थियों को आज माता पिता का सहयोग अच्छा रहेगा और उनके सहयोग से शिक्षा के क्षेत्र में आ रही बाधाओं से छुटकारा मिलेगा। और उच्च शिक्षा के लिए आज बेहतरीन गोचर है। क्या करें, विचारों की अनुकूलता बना के रखें। क्या ना करें, व्यर्थ के मनोरंजन में अपना समय नष्ट ना करें। शुभ अंक सात है, शुभ रंग पर्पल है, भाग्य आपके पक्ष में अस्सी परसेंट लाभ का संकेत दे रहा है। आज सिंह राशि वालों श्रद्धानुसार गेहूं गरीब निर्धन सुहागन स्त्री को दान में देना आपके लिए बड़ा कल्याणकारी रहेगा। नमन। और बात करते हैं कन्या राशि। कन्या राशि वालों बारहवें भाव में चंद्रमा है और बारहवें भाव में चंद्रमा इस बात का संकेत दे रहा है कि सावधानी अपेक्षित है। गणनाएं इस बात का संकेत दे रही कि कोई भी निर्णय धैर्य और संयम से नहीं लिए तो मोटा नुकसान हो जाएगा। जीवन साथी से टकराव की संभावना है, चिकित्सा पे खर्चा है, यदि आज व्यवसाय में इन्वेस्टमेंट आप करना चाहते हो तो बचना पड़ेगा, नहीं तो मोटा नुकसान हो जाएगा। ग्रहगोचर की प्रतिकूलता की वजह से बनते कार्य में रुकावट और परेशानी महसूस करेंगे। व्यापार में लगाई गई आज रकम डूब सकती है, बचना बहुत जरूरी है। और धन के लेन देन में सतर्कता नहीं बरती तो मोटा नुकसान और स्वास्थ्य भी प्रभावित हो सकता है, इस बात का भी ध्यान। विद्यार्थियों के लिए शिक्षा के दृष्टिकोण से समय प्रतिकूलता का संकेत देने, लापरवाही नहीं करें। क्या करें, थोड़ा सा सतर्क रहें रिश्तों को लेकर। क्या ना करें, वाहन आदि तेज ना चलाए। शुभ अंक आठ है, शुभ रंग पीला। भाग्य मात्र 45% लाभ का संकेत दे रहा है भाई, उठापटक है, ध्यान रखिएगा। कन्या राशि वाला आज श्रद्धानुसार श्रद्धानुसार पालक किसी गरीब निर्धन विधवा स्त्री को दान में देंगे तो बड़ा शुभ रहेगा। नमन। और बात करते हैं तुला राशि। ग्यारहवें भाव में चंद्रमा का संचरण है और ग्यारहवें भाव में चंद्रमा का संचरण सूर्य के नक्षत्र में है। मान सम्मान, यश, कीर्ति के साथ साथ आज बड़ों का सहयोग बड़ा अच्छा रहेगा। आर्थिक पक्ष सुदृढ़ होगा, आर्थिक परेशानियों से मुक्ति मिलेगी, रुके हुए धन की प्राप्ति होगी और बिगड़े हुए कार्य बनेंगे। सास और पराक्रम के क्षेत्र में सफलता हासिल करेंगे। सामाजिक मेलजोल का लाभ होगा और पारिवारिक जिम्मेदारियां पूरी होगी। आज कहीं न कहीं से लाभदायक, सफलतादायक शुभ समाचारों की प्राप्ति होगी। विद्यार्थियों के लिए अच्छा समय, चाहे अभिभावक हो चाहे अध्यापक हो, संबंध अच्छे बनेंगे और इन संबंधों का आज विद्यार्थियों को उच्च शिक्षा और शिक्षा के क्षेत्र में पूर्ण सफलता और लाभ प्राप्त होगा। क्या करें, भाई बंधु और मित्रों की मदद करें। क्या ना करें, किसी के साथ धोखा करने का प्रयास नहीं। शुभ अंक नौ है, शुभ रंग गुलाबी है। भाग्य आपके पक्ष में पचहत्तर परसेंट लाभ का संकेत दे रहा है तुला राशि वालों। आज पके हुए चावल, पके हुए चावल अपने हाथ से कि गरीब और जरूरतमंद व्यक्ति को खिलाना बड़ा शुभ रहेगा। नमन। बात करते हैं वृश्चिक राशि की दसम भाव में चंद्रमा है और दसम भाव में चंद्रमा सूर्य के नक्षत्र में है। आप प्रशासनिक अफसर हैं, आप उच्च पदों पर विराजमान, आप राजनेता या राजनीति के क्षेत्र में किसी पद पर विराजमान है तो नक्षत्र गणना पूर्ण लाभ और सफलता का संकेत दे रही है। आज गोचर इस बात का संकेत दे रहा है कि परेशानी से मुक्ति मिलेगी, संघर्ष से मुक्ति मिलेगी, जो स्वभाव में तीखापन था उसमें कमी आएगी, जो अनावश्यक कार्य में बाधा आ रही इसे छुटकारा मिलेगा, रुके हुए काम बनेंगे, धन की प्राप्ति होगी, कारोबार में सफलता होगी, स्वजनों का सहयोग मिलेगा और यात्रा कारोबार से संबंधी है तो सफलता दामन चूमेगी। विद्यार्थियों के लिए आज समय अनुकूल और लाभदायक है। आज उच्च शिक्षा के क्षेत्र में बेहतरीन परिणामों की प्राप्ति का संकेत नजर आ रहा है। क्या करें, हाँ, थोड़ा सा सतर्क रहना होगा। अत्यधिक आत्मविश्वास के प्रति इसका त्याग करना बहुत जरूरी। क्या ना करें, व्यर्थ के वाद विवाद में समय नष्ट न करें। शुभ अंक एक है, शुभ रंग लाल है। भाग्य आपके पक्ष में सत्तर परसेंट लाभ का संकेत दे रहा है। वृश्चिक राशि श्रद्धा साबुत मशहूर गरीब निर्धन विधवा स्त्री को दान में देना बड़ा शुभ रहेगा। नमन। और बात करते हैं धनु राशि की। धनु राशि और नवम भाव में चंद्रमा का संचरण है और नवम भाव में चंद्रमा का संचरण सूर्य के नक्षत्र में है।
समय पूर्णता, लाभ और सफलता का संकेत है। आज सोच बड़ी अच्छी रहेगी, सकारात्मक सोच, निर्णय क्षमता अच्छी, लेन देन के मसले ठीक रहेंगे। आज अध्यात्म रुझान बड़ा अच्छा रहेगा और संत सानिध्य का अवसर मिलेगा और विचारों में शुद्ध शुद्ध शुद्धता की वजह से आज कैरियर हो, चाहे कारोबार हो, चाहे नौकरी हो, सफलता आपका दामन चूमेगी। वाणी की अनुकूलता से अपना और मित्रों का सहयोग अच्छा प्राप्त होगा। बौद्धिक क्षेत्र में सफलता मिलेगी और शिक्षा के क्षेत्र में विद्यार्थियों को पूर्ण विकास का अवसर मिलेगा, चाहे उच्च शिक्षा हो, चाहे प्राइमरी हो, हायर एजुकेशन हो या कोई शोध का क्षेत्र हो। पर खर्चों पर नियंत्रण रखेंगे तो लाभ और बढ़ेगा। अपनी जिम्मेदारी के प्रति थोड़ा सा सतर्क रहेंगे तो सफलता ही सफलता है। क्या करें, आज जो मैं कहने जा रहा हूं आपके लिए बहुत उपयोगी है। थोड़ा सा अपनी वाणी पर संयम रखते हुए कामों पर ध्यान। वाणी में मीठापन होना बहुत जरूरी है। क्या ना करें, अपनी बात जबरदस्ती मनवाने का प्रयास ना करें। शुभ अंक पांच है, शुभ रंग हरा है, भाग्य आपके पक्ष में पैंसठ परसेंट लाभ का संकेत रहा है। और आज धनुराशि वालों, आज श्रद्धानुसार साबुत हल्दी किसी गरीब जरूरतमंद मजदूर वर्ग जो महिला उसे दान में दीजिएगा। नमनन। और बात करते हैं मकर राशि की। अष्टम भाव में चंद्रमा का संचरण, और अष्टम भाव में चंद्रमा का संचरण सूर्य के नक्षत्र में है, तो सितारों की चाल इस बात का संकेत दे रही कि प्रिवेंशन बेटर देन क्योर, सावधानी अपेक्षित है। दुर्घटना नहीं हो उसके लिए बहुत जरूरी है परिवार को साथ रखना। ये दुर्घटना चाहे कारोबार हो, चाहे व्यवसाय हो, चाहे विचारों की हो, चाहे रिश्तों की हो, या धन की हो, दुर्घटना है। लेकिन यदि परिवार साथ खड़ा रहा और परिवार को साथ लेके आपने कोई निर्णय लिया तो दुर्घटना में कमी आई। क्योंकि आज पारिवारिक और व्यावसायिक क्षेत्र में संकटों का सामना करना पड़ सकता है। परिवार की सलाह नहीं बनी तो भाई परेशानी आ जाएगी। आपसी संबंधों में मनमुटाव है, असंतुष्टि है, इच्छाओं की पूर्ति में विलंब है और शारीरिक कष्ट और परेशानी है। और शिक्षा के क्षेत्र में विद्यार्थियों को अनावश्यक उठापटक और परेशानियों का संकेत नजर आ रहा है। ध्यान देना बहुत जरूरी है। क्या करें, बहुत जरूरी है अपने रिश्तों में लापरवाही नहीं करें। क्या ना करें, किसी को भी, किसी को भी आज दिल की बात ना बताएं। शुभ अंक चार है, शुभ रंग पर्पल है, मात्र भाग्य आपके पक्ष में चालीस परसेंट का है, इसलिए लापरवाही नहीं। मकर राशि वालों, श्रद्धानुसार उड़द, श्रद्धानुसार उड़द किसी गरीब निर्धन विधवा स्त्री को दान में देंगे तो बड़ा शुभ रहेगा। नमन बात करते हैं कुंभ राशि की। सप्तम भाव में चंद्रमा है और सप्तम भाव में चंद्रमा उत्तर फाल्गुनी नक्षत्र में संचरण कर रहा है, तो ग्रह गोचर शुभ है, इसलिए अनुकूल फलों की प्राप्ति होगी। साहसिक कार्य में सफलता मिलेगी, स्वजनों के सहयोग से कार्य क्षेत्र में प्रोत्साहन मिलेगा, धन लाभ के साथ साथ मान सम्मान और यश बढ़ेगा और अतिथि सत्कार के साथ साथ वैवाहिक जीवन, जीवन साथी का साथ मनोनुकूल और खुशियां देने वाला होगा। पार्टनर के साथ सफलता के अच्छे अवसर मिलेंगे। विद्यार्थियों के लिए मेहनत का पूर्ण फल आज आपको प्राप्त होगा। शिक्षा के क्षेत्र में सफलता मिलेगी और विद्यार्थियों का मन पढ़ाई में लगेगा। क्या करें, नई मित्रता और संपर्क सूत्र का लाभ मिलेगा, इसलिए अपने संपर्क सूत्रों में थोड़ा सा विस्तार करें। क्या ना करें, जीवन साथी की उपेक्षा ना करें। शुभ अंक दो है, शुभ रंग ग्रे है और भाग्य आपके पक्ष में पैंसठ परसेंट लाभ का संकेत दे रहा है। कुंभ राशि वालों, आज श्रद्धानुसार सरसों का तेल गरीब निर्धन विधवा स्त्री को दान में देंगे तो बड़ा शुभ रहेगा। नमन बात करते हैं मीन राशि, छठे भाव में चंद्रमा है और छठे भाव में चंद्रमा सूर्य के नक्षत्र में संचरण कर रहा है। ग्रह गोचर की शुभता से नौकरी में उन्नति के अवसर मिलेंगे, जॉब संबंधी परेशानी से मुक्ति मिलेगी और कैरियर में जो उठापटक है उसमें संतुलन आएगा। आज मनोनुकूल प्रमोशन है, स्थानांतरण है या उन्नति के अवसर मिल सकते हैं या नई जिम्मेवारी भी मिल सकती है। आप प्रशासनिक अफसर हैं, आप पुलिस में हैं, आप फौज में हैं या एडमिनिस्ट्रेटर हैं, उच्च पदों पर विराजमान है तो उन्नति के अवसर हैं, नई जिम्मेवारी का मौका है और धन लाभ भी है और धन भी प्रचुर मात्रा में संकेत नजर आए। सुख के साधन बढ़ेंगे, सामाजिक और धार्मिक कार्य करने का अवसर भी मिलेगा। विद्यार्थियों के लिए आज का दिन काफी हद तक आपके लिए अनुकूल रहेगा। बस एक बात ध्यान रखिएगा, ये दो कान इसलिए है कि व्यर्थ की बातों को सुनिए और इग्नोर करने की कोशिश करिए। खामखाम कोई बात दिल से मत लगाएगा तो अच्छा रहेगा आपके लिए। क्या करें, प्रयास करिएगा, चाहे वो नौकरी का क्षेत्र हो, कैरियर का क्षेत्र हो, दुकान का क्षेत्र हो, कामकाज का क्षेत्र हो या फिर कोई बड़ा व्यवसाय। प्रयास का फल अच्छा मिलेगा, थाली में प्रयास कर कुछ नहीं मिलेगा, प्रयास करना पड़े। क्या ना करें, फिजूल के तर्क और वितर्क नहीं करें। शुभ अंक आठ, शुभ रंग पीला, भाग्य आपके पक्ष में पचहत्तर परसेंट लाभ का संकेत दे रहा है। राज मीन राशि वालों, सदर्शना चने की दाल, श्रद्धा अनुसार चने की दाल किसी गरीब निर्धन सुहागन स्त्री जो बहुत जरूरतमंद है उसे दान दीजिएगा, आपके सारे कष्ट मिट जाएंगे। नमो नारायण। ये था बारह के बारह राशियों का राशिफल जो ग्रह नक्षत्रों पर आधारित था। पुनः मेरा निवेदन, मेरे विचार है साथियों, लादने का मेरा स्वभाव नहीं, सेकंड ओपिनियन का अधिकार आपका था, आपका है, आप ही का रहेगा। अब मैं आपके सवालों का जवाब दूंगा जो आप कमेंट के रूप में मुझे करते हैं। और ये लगभग लगभग अस्सी लोगों ने, अस्सी बयासी अस्सी लोग थे जिन्होंने खाली एक बात पूछी, पारिवारिक संतुलन कैसे बने, पति पत्नी एक साथ कैसे बैठे, पिता और पुत्र एक साथ कैसे बैठे, सास बहू एक साथ कैसे बैठे, मतलब पारिवारिक जो उठापटक है उसका संतुलन कैसे बैठे और पारिवारिक परेशानी से मुक्ति कैसे मिले। आप चाहते हैं कि आपके पारिवारिक जीवन में सुकून और सफलता बने। घर का मुखिया श्रद्धानुसार गुड़ और मसूर या 800 ग्राम गुड़ 800 ग्राम मसूर लाल कपड़े में बांधिए, अपने ऊपर से सात बार उसारिए। मंगलवार के दिन या रविवार के दिन राहुकाल के दौरान किसी मंदिर में चुपचाप रख के आ जाए, ऐसा 21 मंगलवार करना है, करके देखेगा कष्ट मिट जाएगा। नमूना बात करते हैं नुस्खों की। अनीता जी हैं और अनीता जी पाली से हैं अनिता जी का कहना है कि साहब जो चेहरे पे जो ग्लो है, वो जो चेहरे का जो सौंदर्य है, वो निखर के कैसे बाहर आए, बाहर आए, कोई कोई ऐसा नुस्खा आयुर्वेद का हो तो daati maharaj बताए। देखिए भाई, चेहरे की जो खुशी है ना, चेहरे की जो चमक है ना, वो सत्य के साथ रहने से आती है। जिसके मन में ईर्ष्या है, द्वेष है, जलन है, चाहे कुछ भी लगा ले, चेहरे पे चमक नहीं आएगी। और जिसके मन में प्रेम है, सहृदयता है, लोगों को खुशी देने के भाव है, उसका तो चेहरा ऐसे ही चमकता है। तब भी तब भी तब भी तब भी बहुत सुंदर नुस्खा है। लौकी और खीरे के बीज निकालिए और सुखा दीजिए अच्छी तरह, और इसको पाउडर की तरह महीन पीस लीजिए, और इसमें दूध, गाय का दूध की मलाई होती है ना ऊपर की, थोड़ी सी माइल मलाई मिलाकर इसको एकदम मिक्सअप कर दीजिए और चेहरे पे लगा दीजिए, और पंद्रह मिनट के लिए आराम से शांति से सो जाइए। पंद्रह मिनट के बाद हल्का गुनगुना या ठंडे पानी से चेहरे को धो दीजिए। कुछ दिन करके देखिएगा चेहरा एकदम चमक उठेगा, नमूना रहे। मित्रों साथियों, ये मेरे विचार थे, लादना मुझे नहीं आता। सेकंड ओपिनियन मैंने हमेशा आपको दिया है, कोई विवाद नहीं, कोई तर्क नहीं। अच्छा नहीं लगता है छोड़ दीजिए, सदा खुश रहो, शनि भगवान आपकी रक्षा करे। हाँ, मेरे से कोई भूल हो गई हो, दोनों हाथ जोड़कर क्षमा प्रार्थी हूँ। ओम नमो नारायण। राजस्थान का हर व्यक्ति जानता है कि daati maharaj गायों से बहुत प्यार करते हैं, बेटियों से बहुत प्यार करते हैं। हजारों सैकड़ों बेटियों के लिए, जीवन के लिए मैंने अपना संपूर्ण जीवन दिया है, और ये मेरा शौक था, मेरी राष्ट्र की धरोहर थी, और ये करना मेरा कर्तव्य और कर्म था। मैं आपको किसी वजह से नहीं सुना रहा हूँ, बस खाली बता रहा हूँ कि ये मेरा जीवन का लक्ष्य रहा है। मनुष्य हूँ और मानव होने के नाते मेरा कर्तव्य है कि मैं अपनी राष्ट्र की सेवा करूं। मैं इस राष्ट्र का नागरिक हूं। तीस सालों से मैं बेटी बचाओ और गौ सेवा में अपना जीवन इस राष्ट्र के साथ लगाया है। वर्तमान परिस्थितियां आर्थिक दृष्टिकोण से मेरी अनुकूल नहीं है। धन नहीं मांग रहा हूं कि मुझे आप पैसे दीजिए, नहीं, पहले भी कभी नहीं मांगा और अब भी मैं नहीं कह रहा हूं, और ये मेरा अहंकार नहीं है, क्योंकि धन को लेकर मैं राष्ट्र के सामने कभी नहीं आया था। हमेशा मैंने ये कहा कि साहब सेवा करिए आप, मैं भी सेवा करता हूं, आप भी सेवा करिए, धन नहीं चाहिए। लेकिन वर्तमान में जो आर्थिक परिस्थिति है वो मेरे को ये कहने के लिए मजबूर कर रही है कि शनिधाम गौशाला की गायें दुखी नहीं रहें, इसके लिए मुझे आपका सहयोग चाहिए, और सहयोग के लिए मैं स्वयं आपके साथ खड़ा हूं आपकी समस्याओं के समाधान के लिए। भाई, आप अपनी जन्म कुंडली का अवलोकन कराना चाहते हैं, आप अपनी जन्म कुंडली बनाना चाहते हैं, आपको बहुत सी चीजों की जानकारी चाहिए, तो मैं आपके साथ खड़ा रहूंगा, पूरे साल खड़ा रहूंगा, जब तक जीऊंगा तब तक खड़ा रहूंगा। नंबर आ रहा है, इन नंबरों पर संपर्क करिए, आप मेरे से बात करिए। लेकिन इसकी एवज में गायों के लिए चारे की व्यवस्था कर लीजिए। और इसीलिए मैंने कहा था कि भाई थोड़ा दिन इस समय मैं परेशानी में हूं और मेरी गायें चारों को लेकर थोड़ी सी परेशान हैं, ऐसा हृदय से आया। लोगों ने कहा कि राष्ट्र आपसे प्यार करता है daati maharaj, एक बार निवेदन करिए। तो मैं दान नहीं मांग रहा हूं, फिर भी मैं अभी भी मैं मेरा ये अहंकार नहीं है साथियों, मेरा राष्ट्र सर्वोपरि है। मैं ये नहीं कह रहा हूं, मैं ये कह रहा हूं मैं परिश्रम करूंगा आपके लिए और परिश्रम के एवज में गायों के लिए चारे की व्यवस्था करिए। शनि भगवान आपकी रक्षा करे और आपका जीवन सदा खुशियों से भरा रहेगा, ऐसा मेरा निवेदन। और वे लोग जो सक्षम है, सामर्थ्यवान है और जिन्हें daati maharaj के ज्योतिषीय समाधान की आवश्यकता नहीं, तो उनको मेरा प्रणाम। क्योंकि बहुत से लोगों को मैंने देखा है पिछले एक महीने में लगभग लगभग 20 से 25-50 लोग ऐसे भी हैं जिन्होंने शनिधाम गौशाला में 2100 रुपया चारा कर दिया है। मैं उन सब के प्रति अपना आभार प्रकट करता हूं और ये सहयोग मैं जीवन भर याद रखूंगा। मित्रों, समय ऐसा है कि मेरी परिस्थिति आर्थिक दृष्टिकोण से अनुकूल संकेत नहीं दे रही है, इसलिए मैंने राष्ट्र से कहा कि शनिधाम गौशाला में परेशानी नहीं चाहिए। सरकार सपोर्ट कर रही है, अपनी सीमाओं में रहते हुए जो सरकार करती है, लेकिन उससे पूरा नहीं पड़ता है, ये आप भी जानते हैं। शासन की अपनी एक सीमा है और अपनी मर्यादा है, और शासन के पास और बहुत से काम है। लेकिन फिर भी मैं आप सभी का धन्यवाद देते हुए हृदय से पुनः एक बार निवेदन करना चाहता हूं कि आपको लगता है कि daati maharaj के साथ शनिधाम गौशाला में खड़ा रहना है, नंबर है, जरूर सहयोग करें। मेरा कोई दबाव नहीं है, प्रार्थना थी। ओम नमो नारायण, ओम नमो।